मैं तौसी का ओरिजिन बनाने वाला था और अभी उसकी डीटेल्स जमा कर रहा हूँ तो सोचा तब तक किसी दूसरे हीरो का ओरिजिन वीडियो बनाऊँ तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ बाज का ओरिजिन इसका कॉस्ट्यूम लूक एकदम कॉपी है बैटमेन से तो शुडू करते हैं बाज सबसे पहले अपियर हुआ तुलसी कॉमिक्स के इसू 455 के बाज कॉमिक्स में इसे परसुराम सर्मा और विकास पंकज ने बनाया था कानी शुरू होती है एक खतरनाक हत्यारे देव से जो की जेल से भाग जाता है और एक हाईवे पर पहुँच कर एक कार को छीन कर भाग रहा था और उसके कुछ दूर बढ़ने पर ही कुछ लोग जो हरे रंग के जिस्म वाले थे उन्होंने देव को राजकुमार कह कर संबोधित किया वो अभी सोच ही रहा था कि उन्होंने उसे बाज क्यों कहा तभी उन लोगोंने उसे पकड़ना चाहा पर कुछ मारधार के बाद वे सभी देव को एक थैले में भर कर ले जाते हैं और उसे एक कमरे में छोड़ जाते हैं वो कनफ्यूज रहता है तभी एक सैनिक बोलता है कि ये आपका ही कमरा है राजकुमार बाज और वो यह भी बताता है कि उसके ही साथी ने उसे जेल से भगाने में मदद करी थी देव को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है अगर आपको भी कुछ समझ नहीं आ रहा तो बता दूं कि देव अभी जिस जगह था वो एक देश था जहां प्रेत जिन भूत और देव जाती के प्रेत रहते थे और देव अभी देव प्रेतों के चंगुल में फसा था इधर कुईन और किंग खुस हो रहे थे विकोज उनका बेटा जो वापस आ गया था थोड़ी देर वाद महागुरु सैदान जो कि उन देव प्रेतों के महागुरु थे देव को लेसन के लिए बुलाते हैं जहां सैदान देव को बहुत पीटता है कई स्किल्स पूछता है जो वा नहीं कर पाता क्योंकि यह बाज था ही नहीं और कोई उसकी बात भी नहीं मान रहा था उसने अपनी याददास जाने का नाटक किया और फिर गुरु सैदान ने उसे सुरू से ट्रेनिंग दी और उसे एक सूट भी दिया जिसमें अगर दो कान और सीने पर बैटमेन का लोगो एड़ कर दिया जाए तो वो पक्का बैटमेन बन जाएगा पर जल्दी ही सैदान को यह रियलाइज हुआ कि जिसे वो बाज समझ रहे थे वो कोई और है जिसे देव सुन लेता है और सुबह होते ही वह बाज सूट चुराल कर कुछ लोगों को पीट कर भाग जाता है और वहाँ से भाग कर बन जाता है बाज और कोई सूपर हीरो नहीं बलकि एक हाई लेवल का मढरर और उसे एक सुपारी मिलती है एक करोर डॉलर्स की जहां उसे एक ऐसे आदमी को मारना था जो कि एक खूफिया और्गनाइजेशन का मेंबर था जिसका नाम था इगल इंटरनेशनल उसको सुपारी सुपरीमो नाम का आदमी देता है बाज उसका फोटो देकर सहम जाता है क्योंकि पिक्चर में बाज यानि देव का हमसकल था जो देव प्रेतो का राजकुमार था वो प्रेत बाज यानि असली बाज को मारने निकल गया और उसके पावर फिट्स देखकर वो डर सा गया तभी महागुरू सैदान ने उसे ट्रैक कर लिया और कुछ पिटाई कर दी पिटाई के बाद सैदान और बाज यानि नकली बाज, देव एक सौदा करते हैं कि राजकुमार बाज को देव पकड़ कर सैदान के हवाले कर देगा और बदले में सैदान उसे वह सूट दे देगा और देव बाज को पकड़ने निकल जाता है तभी उसे बताया जाता है कॉल पर कि प्रेतवाज पहले ही उसके इंतजार में है और फिर नकली बाज देव और असली बाज प्रेतवाज मन लड़ाई होती है जहां प्रेतवाज अपनी अंगूठी को दवा कर देव के सरीर से बाज सूट छीन लेता है और बिना बाज सूट के देव कुछ भी नहीं था और देव उसके सामने टीक भी नहीं पाता पर अगर प्रेतवाज जादा देर तक सूट पाने रहता तो सैन उसे ट्रैक कर लेता इसलिए इसका फाइदा देव उठाता है और इन दोनों में भी सौधा होता है एक करोड डॉलर पाने का जहां पर प्रेतवाज मरने का नकल करके सुप्रीमों के पास जाता है और सुप्रीमों बाज को कहकर टाल देता है कि तुम हेलिकॉप्टर से जाओ तुमें एक करोड डॉलर मिल जाएगा लेकिन यहां पर सुप्रीमों उसे डवल क्रोस करता है वो जिस हेलिकॉप्टर में होता है उसमें बम था और यहाँ प्रेतवाज वहाँ टेलिपोर्ट होकर बाज को बताता है और उन दोनों में डील होती है कि प्रेतवाज उसे पैसे देगा यानी बाज को और बाज सिर्फ क्रिमिनल्स को मारेगा पैसे उसे प्रेतवाज देगा और फिर सुरू होता है इन दोनों हमसकलों का टीम अप जहां वो दोनों ऐसे कई एडवेंचरस पर एक साथ निकलते हैं जैसे सुपरीमों को मारना, सुजी के कातिल, मुर्दों से जंग और ऐसे ना जाने कितने ये तो थी उसकी ओरिजिन, अब देखते हैं उसकी पावर तो प्रेत बाज जो चाहे वो कर सकता है जैसे पैसे लाना, टेलिपोर्ट होना, इमोटैलिटी और भी बहुत पर बाज इससे कुछ पीछे है, उसके पास है सुपर हुमन स्टेंथ, सुपर हुमन स्टैमिना, सुपर हुमन दूराबिलिटी और तो अगर इसके बड़े बड़े घाव हो जाएं तो ये अपने स्किल से उसे कुछ ही सैकेंड्स में भर लेगा ये स्किल उसके गुरु ने सिखाई है यानि महागुरु सैदान ने और ये एक हिलिंग फैक्टर की तरह काम करने वाला पावर है ये सुंग्सु जानता है जो की एक मार्शलाट है कुंग्फु की तरह ये अपने उपर फेंकी गई चीजों को रिफलेक्ट कर सकता है अपने सूट की मदद से जैसे बुलेट्स अगेरा अगेरा तो मैंने पूरी कोशिज करी कि मैं सब चीज अच्छे से एक्स्प्लेइन करूँ फिर भी अगर मैंने कुछ मिस कर दी हैं तो कमेंट में ज़रूर बताना सो थैंक यू बबाई